Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और आज मैं बनाने जा रही हूँ Zunka Recipe, जो कि महाराष्ट्र की बहुत ज़्यादा फेमस रेसिपी है। इस रेसिपी को आप कभी भी बना के खा सकते हैं जब सब्जी अवेलेबल ना हो, बहुत चटपटी बनती है। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। Zunka Recipe बनाने के लिए हमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होगा। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर कम से कम तीन टेबल स्पून से मैंने थोड़ा ज़्यादा तेल लिया है पैन में, और तेल को गर्म होने देंगे। और यहाँ पर मैंने इसमें डाला है एक छोटा चम्मच मेथी दाना, एक छोटा चम्मच राई का दाना, एक छोटा चम्मच जीरा दाना और दो से तीन हरी मिर्च को काट के डाल दिया है। अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है और इसे हम अच्छे से चटकने देंगे। जितना अच्छा ये चटकेंगे, हमारे जो भी हमने इसमें स्पाइसेस डाले हैं उनको अच्छे से चटका लेंगे। और इनको जैसे ही इनका कलर हल्का सा चेंज होता है तब हम इसमें प्याज काटेंगे। बिल्कुल बारीक कटी हुई प्याज है। और ये Zunka Recipe बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। इसे अगर कभी भी बना के खाया जा सकता है। कभी हम कई बार ऐसा होता है कि जो सब्जियां होती हैं उसे खा के बोर हो जाते हैं, तो कुछ अलग बनाना चाहें तब इसे बना के खा सकते हैं। और ये रेसिपी ऐसी होती है कि आप एक दिन बना के इसे दो से तीन दिन तक खा सकते हैं, क्योंकि इसमें बेसन होता है और बेसन को हम अच्छे से भून के बनाते हैं और तेल थोड़ा ज़्यादा होता है, तो दो दिन से ज़्यादा ये आपकी फ्रिज में आप इसे रख के खा सकते हैं। तो अभी प्याज हमारे बिल्कुल कलर कलर इसका चेंज हो गया है, गोल्डन हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें मसाले डालेंगे। एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है और इसे हम करेंगे अच्छे से मिक्स। इसे अच्छे से पका लेंगे। और अब हम यहाँ पर इसमें डालेंगे बेसन। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैं यहाँ पर एक कप बेसन डाल रही हूँ। और बेसन डाल के अब यहाँ पर हमारा हाथ बिल्कुल चलते रहना चाहिए, हमें इसे लगातार हिलाना है। और गैस का जो फ्लेम बिल्कुल स्लो रखें और इसे अच्छे से पकाएंगे, मतलब इसे अच्छे से भूनेंगे। जब आप इसको भूनना शुरू करते हैं तो जैसे बेसन के लड्डू बनते हैं उस तरह की स्मेल आती है या घाटिया की जैसे स्मेल आती है। और ये रेसिपी होती बहुत चटपटी सी है, एक चटनी के तरह बनती है। और क्योंकि इसमें मसाला बहुत ज़्यादा होता है, तीखापन भी बहुत ज़्यादा होता है। और इसे रोटी के साथ, नॉन के साथ या महाराष्ट्र में इसे भाकरी के साथ खाते हैं बना के। तो ये Zunka Recipe बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और इसे बनाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि इसमें कोई ज़्यादा चीज़ नहीं चाहिए होती, बस आपको प्याज और कुछ मसाले चाहिए होते हैं। तो अब हम इसे बहुत अच्छे से भूनेंगे। इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि इसकी बहुत अच्छी अरोमा नहीं आती है और बेसन बहुत अच्छे से भून नहीं जाता है। जितना अच्छा आप बेसन को भूनेंगे उतनी ये सब्ज़ी अच्छी बन के तैयार होती है। जैसे ही आप इसे अपने मुंह में रखेंगे तो बिल्कुल ये गायब हो जाती है, चिपकती नहीं है। तो Zunka Recipe तब अच्छी बनती है जब उसमें बिल्कुल भी चिपचिपाहट ना हो और बेसन अच्छे से भुना हो। तो बेसन को मैं बहुत अच्छे से हिला हिला कर भून रही हूँ और इसमें देखिए कोई भी गुठली नहीं पड़नी चाहिए। बहुत ही अच्छे से हमें बेसन को भूनना है। तो जब तक बेसन का कलर चेंज नहीं होता, इसमें बहुत अच्छे से स्मेल नहीं आती, तब तक मैं इसे भूनूंगी। तो अब मैंने इसमें भून लिया है। यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला डाल के मैं इसे वापस से मिक्स करूँगी। मसाले हम ड्राई है तभी डाल देते हैं, पानी डालने के बाद, छींटे देने के बाद मिलाना बहुत मुश्किल होता है। तो जो भी मसाला हमें जो भी फ्लेवर डालना है उसे हम इस पहले ही डाल देंगे। और अब मैं यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक डालूँगी। नमक डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जितना मसाला हमें डालना था हमने सब कुछ डाल दिया है। और अब हम इसे दोबारा से अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से भूनेंगे। जितना अच्छा आपका ये बेसन भूनता है उतना अच्छी आपकी सब्ज़ी बनके तैयार होती है। तो देखिए बेसन बहुत अच्छे से भून चुका है और मतलब इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं है। और अब हमें क्या करना है कि अब हम लेंगे एक कटोरी ले लें आप, और कटोरी में आप थोड़ा सा पानी ले लें और हम इसमें देंगे छींटे लगाएंगे हम इसमें, क्योंकि हमें इसमें लगाना है छींटा। अगर आप इसमें डायरेक्ट पानी का इस्तेमाल करेंगे तो ये बिल्कुल गुठलियों जैसे हो जाते हैं। तो इसे छींटे लगा लगा के आपको इसे इस तरीके से पकाना है। थोड़ा सा छींटा पानी का दीजिए और फिर आप इसे मिक्स कीजिए। जितना हो सके उतने, उतना कम पानी का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि इसे बिल्कुल जैसे खिले खिले बनने चाहिए, एक दूसरे में इसमें चिपचिपाहट ना हो। तो मैं इस तरीके से पानी की छींटे दे देकर इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और इसको एक जितना पानी आपको लगे कि जितना आपको डालना चाहिए तो आप अपने हिसाब से उतने छींटे इसमें लगाएं। तो मैंने दो बार दे दिया, अभी और मैं दूंगी इसमें। तो इस तरीके से आपको ये अंदाज़ा अपने आप ही लगाना है कि इसमें कितना पानी लग रहा है, कितनी बार आपको पानी के छींटे देने हैं। तो इस तरीके से देखिए हमें इसे मिक्स कर देना है।
और ये Zunka Recipe बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि आपने एकदम से अचार तैयार कर लिया है। इसका जो टेस्ट आता है, जो तीखापन होता है और जो इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है। तो अब मैं इसे ढक दूँगी। दो से तीन मिनट के बाद मैं इसे खोल रही हूँ। तो अब ये रेसिपी क्या है, बिल्कुल बनके तैयार है। और इसे दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोबारा से जितना ज़्यादा आप इसे मिक्स करते हैं उतनी अच्छी ये सब्ज़ी बन के तैयार होती है। और अब सब्ज़ी हमारी पूरी तरीके से बन गई है। सब्ज़ी बिल्कुल हमारी ये ड्राई होनी चाहिए, चिपचिपी नहीं बनी है, बहुत अच्छी बन के तैयार हुई है। और अब हम इसमें डालेंगे धनिया के फ्रेश कटे हुए पत्ते डालें, वो मेरे पास नहीं थे तो इसलिए मैं कसूरी मेथी डाल रही हूँ। अगर आपको चाहे कसूरी मेथी डालें चाहे धनिया के पत्ते डालें, वैसे इसमें धनिया के पत्ते पड़ते हैं काट कर, वो मेरे पास नहीं थे इसलिए मैंने कसूरी मेथी डाला है। तो इसे दोबारा से मैं मिक्स कर रही हूँ और ये महाराष्ट्र की Zunka Recipe बनके बिल्कुल पूरी तरीके से फ्रेंड्स तैयार हो गई है। इसे आप रोटी के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं, भाकरी के साथ खाएं। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you very much.